लोग समझते हैं कि गरीबी हमें मिटाने आई है, पर लोग यह नहीं समझ पाते हैं कि गरीबी हमारे दुख दर्द दूर करने आई है। लोग गरीबी का पहला पहलू तो समझ लेते हैं, पर गरीबी का दूसरा पहलू नहीं समझ पाते हैं। बस हमें गरीबी का दूसरा पहलू समझने की ज़रूरत है। एक पिता होते हैं, वो अपनी साइकिल पर हर रोज पान के पत्ते टोकरी में भर कर के बेचने जाते थे। एक दिन उनकी मृत्यु हो जाती है। तब उनकी पत्नी यानी कि उनके बच्चों की माँ उन अपने दिल पर पत्थर रख करके अपने बच्चों को अनाथालय छोड़ कर के आती हैं। अब उस माँ को देखो कि उसने अपने कौन से दिल से अपने बच्चों को अनाथालय छोड़ा होगा। कोई माँ नहीं चाहती कि मेरे बच्चे अनाथालय में रहें और वहीं पर पड़े बड़े। तब उस माँ से को देखो कि उसने किस संघर्ष से अपने बच्चों को अनाथालय छोड़ा होगा। तब वो बच्चे वहाँ पर रह कर के कुछ ऐसे कारनामे करते हैं कि पूरी दुनिया उनको सैल्यूट करने के लिए मजबूर हो जाती है। आज की कहानी भी हमारी कुछ ऐसी ही है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं सत्यान अहमद सैफ़ी। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी ही नई motivation कहानी लेकर के आया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये कहानी आप लोगों को पसंद आएगी। इस कहानी को आप लोग ध्यान से पूरा जरूर सुने। आइए जानते हैं इनकी पूरी कहानी विस्तार से। केरल में एक ज़िला पड़ता है मल्लमपुरम, और मल्लमपुरम ज़िले में एक छोटा सा गांव पड़ता है एडवन्नप्रा। एडवन्नप्रा के ये रहने वाले हैं। इनके परिवार में इनके पिताजी, इनकी माताजी, इनके एक बड़ा भाई, एक बड़ी बहन और इनकी दो छोटी बहनें। ये सभी लोग अपने परिवार में खुश रहते हैं, सुख शांति से रहते हैं। इनके पिताजी पान की टोकरियां बेचा करा करते थे और पान के पत्ते बेचा करते थे और बांस की टोकरियां बेचते थे। उन्हीं से जो पैसे मिलते थे उनसे उनके घर का खर्च चल जाता था। और इनका जन्म होता है 1980 15 मार्च को होता है। तब इनके परिवार वाले बहुत ही खुश होते हैं। तब ये धीरे धीरे बड़े होते जाते हैं। जब ये 11 साल के होते हैं तब इनके पिताजी की मृत्यु हो जाती है। तब इनके पिताजी इस दुनिया में नहीं रहते हैं। तब वो टूट सा जाते हैं, अकेले से हो जाते हैं, क्योंकि उनके सर पर से उनके पिताजी का हाथ उठ जाता है।
तब वो बहुत दुखी होते हैं। अब कुछ समय बाद उनकी माँ उनको और उनकी दो छोटी बहनें, जो कि एक 8 साल की और एक 5 साल की होती हैं, उनको अनाथालय छोड़ कर के आ जाती हैं, क्योंकि उनकी माँ ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी। उनकी माँ को कहीं पर भी काम नहीं मिलता था और उनके बड़े भाई और बड़ी बहन को इसलिए रोक लिया कि ये मेरे काम में मदद करेंगे। तब वो उनको अनाथालय छोड़ देती हैं। अब उनकी शुरुआती शिक्षा अनाथालय से ही शुरू होती है। 12वीं तक की पढ़ाई अब वो अनाथालय से पूरी कर लेते हैं। अब पूरी करने के बाद अब वो अपने घर पर 10 साल बाद आ जाते हैं। तब उनको देख कर के सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं। अब वो अपनी माँ से कहते हैं कि माँ, अब मैं सरकारी नौकरी करूँगा और अपने घर का खर्च चलाऊंगा। तब वो अब सरकारी नौकरी पाने के लिए 25 परीक्षाएं दे देते हैं, लेकिन उनको फिर भी कहीं पर भी नौकरी नहीं मिलती है। तब वो बहुत दुखी होते हैं। तब अब वो उनके मन में एक दिन विचार आता है कि क्यों ना अब मैं देश की सेवा करूं, देश के लिए कुछ काम करूं और देश का नाम रोशन करूं और साथ ही अपना नाम भी रोशन करूं। तब वो अब upsc की परीक्षा की देने की ठान लेते हैं। तब वो परीक्षा देकर के देने की तैयारी करना शुरू कर देते हैं। अब वो बहुत सारे नोट्स बनाते हैं, टेस्ट्स बनाते हैं, टेस्ट देते हैं और एग्ज़ाम देते हैं। अब आखिरकार वो दिन भी आ जाता है जब वो परीक्षा देते हैं और परीक्षा में वो असफल हो जाते हैं। अब वो दोबारा से पढ़ाई करते हैं और तैयारी करते हैं। अब तैयारी करने के बाद दोबारा से वो परीक्षा देते हैं और उस परीक्षा में वो सफल हो जाते हैं। परीक्षा देने के बाद जब वो इंटरव्यू देते हैं तब वो उस इंटरव्यू में फेल हो जाते हैं। अब वो तीसरी बार बहुत मन लगा कर के तैयारी करते हैं और वो परीक्षा देते हैं जब, तब वो उस परीक्षा में सफल हो जाते हैं। जब वो इंटरव्यू देने जाते हैं तब उस इंटरव्यू में भी वो सफल हो जाते हैं और तब वो अपने घर पर आते हैं। तब उनके घर वाले उनको देख कर के एकदम से चौंक जाते हैं और खुश हो जाते हैं। तब वो अपने परिवार वालों को ये खुशखबरी बताते हैं कि मैं upsc की परीक्षा में सफल हो गया हूँ। तब इतने में ही अखबार वाले, मीडिया वाले, रिपोर्टर्स, प्रेस वाले सभी लोग आ जाते हैं इंटरव्यू लेने के लिए। तब वो अब इंटरव्यू में पूछते हैं, सर आपकी रैंक कितनी आई है? तब वो अपनी रैंक बताते हैं कि मेरी रैंक 226 आई है। तब वो लोग उनका नाम पूछते हैं। तब वो अपना नाम बताते हैं कि मेरा नाम है मोहम्मद अली शिहाब। और तब उनकी पोस्ट पूछते हैं कि सर आपकी पोस्ट कितनी आई है। तब वो अपनी पोस्ट बताते हैं कि मुझे एक ias अधिकारी का पद मिला है, यानी कि एक कलेक्टर का पद मिला है। तब उनके गांव वाले कहते हैं कि आज हमारे गांव से एक कलेक्टर बनकर के निकला है लड़का। तब सभी लोग बहुत ही जश्न मनाते हैं और बहुत ही खुश हो जाते हैं। तब उनके पास दूर दूर के रिश्तेदारों की फ़ोन की घंटियाँ बजना शुरू हो जाती हैं बधाइयों के लिए। दोस्तों, अगर आप लोगों को ये कहानी हमारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें। अगर उनको सुझाव देना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ऐसी ही नई motivation कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। कल फिर मिलते हैं एक ऐसी ही नई motivation कहानी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय भारत।